नमस्कार। आइए सुनते हैं शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा हुआ उपन्यास, स्वामी का चौथा भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछली भाग की कहानी। सौदामिनी ससुराल में पति से अलग भले ही सोती है, पर उनके खाने पीने और अन्य सुविधाओं का पूरा ध्यान रखती है और उसके लिए कई बार उसकी सास, ननद, देवरानी से लड़ाई भी हो जाती है। सौदामिनी स्वामी के धैर्य को देखकर चकित हो जाती है। इतनी सहन शक्ति सौदामिनी में नहीं। सौदामिनी कहीं न कहीं चाहती है कि उसके स्वामी को यह पता चले कि उनके लिए वो सास, ननद और देवरानी से लड़ती है। स्वामी को भी यह बात पता है। इसी बीच अचानक से एक दिन नरेंद्र सौदामिनी के ससुराल आ जाता है। नरेंद्र सौदामिनी के देवर का मित्र है और वह खास सौदामिनी से मिलने के बहाने ही वहाँ आया है। दोनों में बातचीत होती है। सौदामिनी संकोचवश नरेंद्र से बात नहीं कर पाती। एक दिन सौदामिनी बाग वाली खिड़की पर बैठी पुस्तक पढ़ रही होती है, तभी नरेंद्र खिड़की के बाहर से सौदामिनी का आंचल पकड़ लेता है और दोनों में वहीं बातचीत होने लगती है। नरेंद्र कहता है कि वो उसके बिना जी नहीं सकता और सौदामिनी भी वहाँ खुश नहीं है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। नरेंद्र ने कहा अच्छा जाने दो, किंतु यदि मैं जानता कि तुम सुख से हो तो शायद मन को समझा लेता। किंतु मेरे लिए कोई अवलंब नहीं, मैं कैसे जीता रहूँगा? कहते कहते उसकी आँखें फिर भर गईं। उसने मेरा हाथ खींचकर उसी से अपने आँसू पोछे और बोला, इस संसार में इतना बड़ा अन्याय और किस देश में संभव है? क्या स्त्रियों में प्राण नहीं होता, भावना नहीं होती? उनकी इच्छा के विरुद्ध ब्याह करके जन्म भर जलाने का अधिकार संसार में किसे है? मैं ये सब बात जानती थी। मामा के यहाँ नित्य ही इस तरह की बातें हुआ करती थी। मेरा मन हिल गया। पूछा, मुझे क्या करने को कहते हो? नरेंद्र बोला, मैं कुछ भी नहीं कहता। केवल यही बात जानता हूँ कि मौत से बचकर उठ खड़ा होने के बाद मैं इसी दिन की प्रतीक्षा करता रहा हूँ। शायद एक दिन सुनोगी कि जिस मौत के मुँह से बचकर आया था, उसी मौत के मुँह में पुनः समा गया हूँ। किंतु तुमसे मेरा अंतिम निवेदन यही है कि यदि जीते जी कुछ न कर पा सको तो मेरे मरने के बाद अपनी आँखों के दो बूंद आँसू मेरे लिए गिरा देना। यदि आत्मा नाम की कोई वस्तु होगी तो उन बूंदों से ही तृप्त हो जाएगी। मेरा हाथ उसके हाथ में वैसे ही पड़ा रहा। मैं चुप बैठी रही। अब सोचती हूँ कि यदि उस दिन जान सकी होती कि मनुष्य का मन इतना हल्का है और उसे उल्टी दिशा में बहाने में इतना कम समय लगता है तो उसी समय झटका देकर हाथ छुड़ा लेती और खिड़की बंद कर देती और उसकी कोई बात न सुनती। किंतु मैंने ऐसा कुछ न किया और जैसे तूफानी नदी के किनारे के वृक्ष कांप उठते हैं, उसी तरह मेरा सारा शरीर कांप उठा।
लगा मानो नरेंद्र ने अपनी अंगुलियों से मेरे शरीर में सैकड़ों विद्युत धाराएँ प्रवाहित कर दी और वे धाराएँ मेरे शरीर को पूर्णतः बेबस किए डाल रही हैं। मुझे अनुभव हुआ कि यदि खिड़की में लोहे के छड़ न होते तो शायद वह मुझे खींचकर ले भागता और मैं चिल्ला भी न सकती। न जाने कब तक हम लोग इसी प्रकार स्तब्ध खड़े रहे। फिर वह बोला, सौदामिनी, तुम तो जानती हो कि ये झूठे शास्त्र केवल स्त्रियों को बंधन में रखने की कड़ियाँ भर हैं। सतीत्व की महिमा केवल स्त्री को बताई जाती है, पुरुष के लिए कोई नियम बंधन नहीं। यह सब धोखा है। क्या स्त्री की आत्मा नहीं होती? वे क्या केवल पुरुषों की सेवा चाकरी के लिए बनाई गई हैं? क्यों बहू? क्या तुम लोगों की बातें कभी खत्म न होंगी? सिर पर अकस्मात वज्र गिरने से भी मनुष्य इस तरह न चौंकते होंगे, जैसे हम दोनों इन शब्दों पर चौंक उठे। नरेंद्र मेरा हाथ छोड़ झट से नीचे बैठ गया। मैंने घूमकर देखा कि खिड़की के ठीक सामने बारामदे में मेरी सास खड़ी हैं। थोड़ी देर में वे बोली, इस गाँव के लोग इतने सभ्य नहीं हैं। इस तरह आड़ में खड़े रोते धोते देखेंगे तो ऐब लगाने से न चुकेंगे। इससे तो अच्छा था कि तुम बाबू को घर के भीतर बुला के बैठती, वह देखने सुनने में ज़्यादा अच्छा लगता। मेरी जीभ जड़ हो गई, मुँह से एक शब्द भी न निकला। हंसकर सास ने कहा, कह तो नहीं सकती, परंतु सोच सोच कर मरी जाती हूँ कि क्यों मेरी बहू इतना कष्ट उठाकर ज़मीन पर सोती है। अच्छा बाबू दोपहर को चाय पीते हैं? चाय तैयार है। उनसे पूछ लो कि बैठक में भेज दूँ या बाग में खड़े खड़े ही पिएँगे। मैं उठ खड़ी हुई और बहुत ज़ोर लगाकर बोली, क्यों माँ, क्या तुम इसी तरह रोज आड़ में खड़ी होकर बातें सुना करती हो? सिर हिलाते हुए सास ने उत्तर दिया, नहीं बेटी, मुझे इतना समय कहाँ, घर गृहस्थी के कामों से छुट्टी ही नहीं मिलती। वात की पीड़ा से मरी जा रही हूँ, फिर भी चाय बनाने रसोई में जाना पड़ा। अच्छा चाय यहीं भेज देती हूँ। बाबू बड़े लजादुर मालूम होते हैं, शायद मेरे सामने चाय न पिए। इतना कहकर वह मुस्कुराती हुई चली गई। ऐसी होती है स्त्रियों की द्वेष भावना। बदला चुकाने में उन्होंने छोटाई का भी कुछ ख्याल नहीं किया। मैं वहीं ज़मीन पर आँखें बंद करके पड़ गई। शरीर पसीने पसीने हो गया, यहाँ तक कि ज़मीन तर हो गई। सांत्वना की बात इतनी ही थी कि आज वे नहीं लौटेंगे और कम से कम आज रात तो मैं चुपचाप पड़ी रहूँगी और उनके सामने मुझे कोई सफ़ाई न देनी होगी। कई बार उठकर काम धंधे में मन लगाने की बात सोची, जैसे कुछ भी न हुआ हो, किंतु कुछ न कर सकी। शरीर कांप कांप कर रह गया। शाम बीत चली, किंतु कोई मेरे कमरे में दिया जलाने भी न आया।
रात आठ बजे का समय होगा कि बाहर उनका स्वर सुनाई पड़ा। लगा मेरे हृदय की धड़कन बंद हो गई। वे नौकर से पूछ रहे थे, नरेंद्र बाबू अचानक क्यों चले गए? नौकर ने क्या कहा सुनाई नहीं पड़ा। हाँ, उनकी बात ज़रूर सुनाई पड़ी। मैंने शिकार के लिए मना कर दिया था, शायद इसी से चले गए, किंतु मैं और कर ही क्या सकता था। घर में आते ही सास ने पुकार कर कहा, बेटा, जरा इधर तो आना। मैं जानती थी कि वहाँ से छूटते ही मेरे पास आने में वे पल भर की देर न करेंगे। कमरे में आते ही उनके निष्ठुर आघात की प्रतीक्षा करती मैं काट सी पड़ी थी। किंतु उन्होंने कुछ न कहा। कपड़े उतार संध्यादि कर्म के लिए बाहर चले गए। जैसे कुछ भी हुआ ही न हो, जैसे मेरी सास ने उनसे कुछ कहा ही न हो। भोजनादि के बाद वे कमरे में आकर सो गए। रात बीत गई। उन्होंने मुझसे कोई बात न की। सवेरा हुआ। सब संकोच दूर कर मैं उठी और रसोई घर में जाने लगी। मंजली देवरानी ने कहा, रसोई घर में आने की आवश्यकता नहीं, मैं यहाँ देख लूँगी। मैंने पूछा, क्या तुम्हारे रहते मुझे रसोई घर में नहीं आना चाहिए? उसने कहा, आवश्यकता क्या है? माँ ने मना किया है। कहकर वह मुँह फेर कर मुस्कुराने लगी। मेरे मुँह से एक शब्द न निकला। मैं अवसन्न होकर चुपचाप खड़ी रही, फिर कमरे में चली गई। मैंने देखा घर में सभी के मुँह पर अंधेरा छाया हुआ है, केवल उन्हीं के मुँह पर कोई विचार नहीं, उनके जिनके मुख पर सबसे ज़्यादा अंधकार होना चाहिए था। स्वामी का नित्य प्रसन्न मुख आज भी उसी प्रकार प्रसन्न था। हाय, यदि मैं जाकर उनसे कह सकती कि प्रभु, मेरे अपराध का विवरण मेरे ही मुख से सुनकर अपने ही हाथों इस पापिनी को दंड दो तो कितना अच्छा होता। किंतु मैं कह न सकी और उसी घर में, उसी कमरे में मेरे दिन बीतने लगे। जो काल माँ के हृदय से पुत्र मरण का शोक दूर कर देता है, उसी काल ने इस पापिष्ठा के सिर से भी पाप का बोझ उतार दिया तो इसमें आश्चर्य की क्या बात। मनुष्य जो दंड किसी दिन अकातर भाव से ग्रहण कर लेता है और उसे ही किसी दिन सिर से फेंक कर आराम की सांस लेता है। किंतु समय का व्यवधान ज्यों-ज्यों अपराध की गुरुता को अस्पष्ट और हल्का बनाता जाता है, त्यों-त्यों उसके दंड का बोझ भार और असहाय होता जाता है। मनुष्य के मन की रचना ही ऐसी है। अनिश्चित संशय में वह उग्र और भीषण हो जाता है। धीरे धीरे जब सात दिन बीत गए, तब मेरे मन में बार बार यह बात उठने लगी कि मैंने क्या अपराध किया है जो स्वामी मुझसे कुछ भी न पूछेंगे और बिना न्याय के ही दंड देते जाएँगे। सुना उस दिन सुबह सास कह रही हैं, आ गई मुक्ता, तू तो चार दिन को कहकर गई थी, इतने दिन लगा दिए।
मैं समझ गई कि मुक्ता क्यों लौट आई है। मैं स्नान करने जा ही रही थी कि मुक्ता ने मुस्कुराकर मेरे हाथ में एक कागज़ पकड़ा दिया। सहसा लगा जैसे किसी ने धधकता हुआ अंगार मेरे हाथों पर रख दिया है। मन में आया, चिंदी चिंदी करके फेंक दूँ, पर उससे और संदेह होता। निर्जन घाट पर जाकर चिट्ठी पढ़ी। वह लाल रोशनाई से लिखी थी। दो तीन बार पढ़ा, फिर टुकड़े टुकड़े करके तालाब में फेंक दिया। स्नान किया और घर लौट आई। परंतु उस चिट्ठी में क्या था? वही जो संसार का सबसे बड़ा अपराध है। धोबी ने कहा, बहू जी, बाबूजी के कपड़े धोने के लिए दे दो। कपड़ों की जेब देखते हुए एक पोस्टकार्ड मिला। देखा मेरे ही नाम की चिट्ठी है, माँ ने लिखी है। पाँच दिन पहले की है, किंतु अभी तक मुझे दी नहीं गई है। माँ ने लिखा था, घर में आग लग जाने से रसोई घर छोड़कर सब कुछ जल गया है। रसोई में रहकर किसी प्रकार दिन बिता रहे हैं। मेरी आँखें जलने लगी। न जाने कब तक चिट्ठी लिए बैठी रही। धोबी के चिल्लाने पर हड़बड़ा कर उठी, कपड़े उसके सामने फेंक दिए और लेट गई। आंसुओं से तकिया भीग गया। मन में बार बार आता, क्या यही है उनकी भगवान में निष्ठा? मेरी माँ गरीब है, कहीं मैं उनके लिए सहायता न मांग बैठूं, इसलिए मेरी चिट्ठी तक मुझे न दी गई। मेरे नास्तिक मामा क्या इतने क्षुद्र हो सकते थे? जब वह घर आए, मैंने कहा, हमारे मायके का घर जल गया है। किससे सुना? चिट्ठी उन पर फेंक कर बोली, धोबी को कपड़े देते समय तुम्हारी ही जेब से यह चिट्ठी मिली। मैं जानती हूँ तुम नास्तिक समझकर मुझसे घृणा करते हो, किंतु जो छिपकर दूसरों की चिट्ठियाँ पढ़ते हो और जासूसी करते हो, उनसे हम भी घृणा करते हैं। क्या तुम्हारे घर भर का यही ढंग है? आकंठ पाप पंख में डूबे हुए के मुँह से ये बात, ऐसा स्पर्धापूर्ण आघात मेरे स्वामी के सिवाय और कोई नहीं सह सकता था। महाप्रभु की आज्ञा अक्षय कवच की भांति उनको इस प्रकार घेरे हुई थी कि मेरा तीक्ष्ण शूल स्वयं टूक टूक हो गया। सुखी हँसी हंसकर बोले, मैंने न जाने कैसी अनमनस्कता की दशा में उसे पढ़ा था। सौदामिनी, मुझे क्षमा करो। आज पहली बार उन्होंने मेरा नाम लिया। मैं बोली, झूठी बात, यदि ऐसा होता तो मेरी चिट्ठी मुझे दे दी गई होती थी। मैं जानती हूँ कि यह समाचार मुझसे क्यों छिपाया गया। वे बोले, तुम्हें इस समाचार से दुख होता, इसलिए सोचा था कि कुछ दिन बीत जाने पर तुम्हें बताऊँगा। पर मैं बोलती गई, जान गई कि तुम कैसे ज्योतिषी हो। तुम ही क्या, तुम्हारे घर भर के लोग मेरे पीछे जासूस की तरह लगे रहते हैं। जानते हो, अंग्रेज़ी महिलाएँ तो ऐसे स्वामी का मुँह तक नहीं देखती।
अरे अभागिनी, कह ले जो तेरे मुँह में आवे, तेरा दंड अभी कहाँ गया? सब संचित हो रहा है। स्वामी स्तब्ध बैठे रहे। उन्होंने मेरी किसी बात का उत्तर नहीं दिया। क्या इतनी क्षमा मनुष्य कर सकता है? मैंने फिर कहा, मेरे रसोई में प्रवेश करते ही? वे चौंक कर बीच में बोले, ओह, यह बात थी, तभी मेरे खान पान की व्यवस्था। मैं बोल उठी, मुझे इसकी कोई शिकायत नहीं, किंतु मैंने हिंदू घर में जन्म लिया है, क्या इसीलिए तुम लोग कोच कोच कर तिल तिल मेरे प्राण लोगे? मेरे मामा का रसोई घर अब भी बचा है, मैं कल ही वहाँ चली जाऊँगी। स्वामी बहुत देर तक चुप रहे, फिर बोले, तुम्हारा जाना ही उचित लगता है, किंतु तुम अपने गहने यहीं रखते जाना। सुनकर मैं अवाक हो गई। मैं ऐसे हीन और तुच्छ स्वामी की स्त्री हूँ। मुझे हँसी आ गई, बोली, मुझसे गहने ले लेना चाहते हो? अच्छी बात है, रख जाऊँगी। दीपक के क्षीण प्रकाश में मैंने देखा कि उनका मुख पीला पड़ गया है। बोले, नहीं नहीं, मैं तुम्हारे कुछ गहने भिक्षा के रूप में माँगता हूँ। मुझे इस समय रुपयों की ज़रूरत है, उन्हें गिरवी रखूँगा। हाय, मैं ऐसी अभागिनी हूँ कि उनका वह मुख देखकर भी मैंने उनकी बातों पर विश्वास नहीं किया। मैंने कहा, गिरवी रखो चाहे बेचो, तुम्हारे गहनों का मुझे जरा सा भी लोभ नहीं। मैंने संदूक खोला और सब गहने निकाल निकाल कर बिस्तर पर फेंक दिए। माँ के दिए कड़ों को छोड़कर शरीर के गहने भी उतार दिए। फिर भी मन न भरा तो बनारसी साड़ियाँ भी निकालकर फेंक दी। स्वामी पत्थर की तरह अचल और अवाक बैठे रहे। घृणा से मेरा मन ऐसा विकृत हो गया था कि उनके साथ कमरे में बैठना भी असहाय हो गया। मैं बाहर चली गई और बरामदे की एक ओर अपना आंचल बिछाकर पड़ रही। मुझे लगा कि कोई द्वार की आड़ से निकलकर बाहर चला गया। रुलाई से मेरी छाती फटने लगी। मैंने उसे रोकने के लिए मुँह में कपड़ा ठूंस लिया। न जाने कब आँख लग गई। नींद खुला तो देखा सवेरा हो गया है। अंदर जाकर देखा बिछौना खाली है और दो एक गहने छोड़कर वे सब अपने साथ ले गए हैं। सारे दिन वे घर नहीं आए। रात बारह बज गए, तब भी वे दिखाई नहीं पड़े। तंद्रा आ गई, परंतु उसके बीच भी मुझे कुछ होश था। रात को दो बजने के बाद बाग वाली खिड़की पर खटखट हुआ। समझ गई कि नरेंद्र है। न जाने कैसे मैं समझ रही थी कि आज रात वह ज़रूर आएगा। मुक्ता उसे खबर देगी कि मेरे स्वामी आज घर पर नहीं है। ऐसा मौका वह हाथ से क्यों जाने देगा? नरेंद्र निडर की भांति बोला, देर न करो, जैसी हो वैसे ही बाहर आ जाओ। मुक्ता द्वार खोले खड़ी है।
मैंने भी बगीचा पार किया और जाकर गाड़ी में बैठ गई। माँ धरित्री, तुमने गाड़ी सहित इस अभागिनी को अपने पेट में क्यों न डाल लिया? जब कलकत्ता के बहु बाज़ार के एक छोटे से मकान में पहुँची तो साढ़े आठ बज गए थे। मुझे वहाँ रख नरेंद्र अपने डेरे पर चला गया। दासी ने ऊपर के कमरे में बिछौना बिछा दिया था। मैं किसी तरह लड़खड़ाती वहाँ पहुँची और लेट गई। जो नहीं था वही याद आने लगा। नौ साल की उम्र में पानी में डूब गई थी और जब बड़े उपचार के बाद होश आया था, तब माँ का हाथ पकड़कर घर आई और बिछौने पर पड़ रही थी। उस समय माँ एक हाथ से पंखा डुलाती रही और दूसरा हाथ मेरे सिर पर फेरती रही। दासी ने आकर कहा, बहू जी पानी चला जाएगा, उठकर स्नान कर लो। मैं स्नान कर आई, उड़िया भोजन परोसा गया। कुछ खाया, किंतु खाकर उठते ही उल्टी हो गई। हाथ मुँह धो मुर्दे की भांति बिस्तर पर पड़ गई और नींद आ गई। स्वप्न में देखा कि मैं स्वामी के साथ झगड़ रही हूँ। वे उसी तरह शांत बैठे हैं और मैं शरीर के गहने उतार उतार कर उन पर फेंक रही हूँ। यह क्रिया खत्म ही नहीं होती। जितने गहने फेंकती हूँ, उतने ही न जाने कहाँ से आकर मेरे शरीर पर लदते चले जाते हैं। सहसा अनंत उतार कर फेंकते ही उनके सिर में लगा। रक्त की धार बह चली। वे आँखें मूंद कर लेट गए और रक्त की धार बढ़ते बढ़ते छत तक पहुँचने लगी। पता नहीं इस स्वप्नावस्था में कितनी देर रही, किंतु जब आँखें खुली तो देखा तकिया और बिछौना आंसुओं से खूब भीग गए हैं। संध्या होने में देर है और नरेंद्र पास ही बैठकर मुझे हिलाकर जगा रहा है। बोला, क्या तुम स्वप्न देख रही थी? अरे यह क्या? इतना कहकर उसने दुपट्टे से मेरा मुँह पोंछ दिया। मैं आँखें मलकर उठ बैठी। देखा कागज़ लिपटा एक बंडल सामने रखा है। मैंने पूछा, यह क्या है? कपड़े खरीद लाया हूँ। तुमने क्यों खरीदा? नहीं तो और कौन खरीदेगा? उस दिन मैं बहुत रोई, शायद उतना और कभी न रोई होंगी। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।